नमस्कार, मैं प्रिया। आज है तीन जून। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। लड़कियों के लिए मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज में सीट हुई रिजर्व। बांग्लादेश के लोग खा रहे हैं Bihar का अनाज। भागलपुर के जर्दालू आम का स्वाद चखेंगे राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। Bihar के विश्वविद्यालय में भी होगी अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति। बाबा रामदेव पर Bihar में दर्ज हुआ परिवाद। अब चले बढ़ते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। नवासी Engineer और अन्य पदों पर एनएमडीसी ने निकाली रिक्तियां। एनएमडीसी ने भर्ती अधिसूचना जारी की है, जिसके तहत colliery engineer, liaisoning officer, mining engineer, surveyor, electrical overman, mine overman और मैकेनिकल ओवरमैन इत्यादि पदों के लिए आवेदन निकाली गई है। इन सभी पदों के लिए नौकरी के इच्छुक उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट W W W dot N M D C dot co dot in slash career slash पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इन रिक्तियों के लिए आवेदन की शुरुआत दो जून से हो चुकी है। नौकरी की तलाश कर रहे अभ्यर्थियों के पास ये अच्छा मौका है। ध्यान रहे, इच्छुक और योग्य उम्मीदवार बाईस जून से पहले आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। Bihar में Covid 19 के मिले एक हज़ार से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में पिछले 24 घंटे में Covid 19 के ग्यारह मामले सामने आए हैं, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या बारह हजार पाँच सौ नब्बे पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में तिरपन, अरवल में तीन, औरंगाबाद में आठ, Banka में पांच, बेगूसराय में पैंतीस, भागलपुर में इक्कीस, भोजपुर में तीन, बक्सर में तीन, दरभंगा में उनतीस, east Champaran में छियालीस, गया में इक्कीस, गोपालगंज में उनचालीस, jamui में दो, jehanabad में चौदह, kaimur में दो, katihar में उन्नीस, khagaria में इक्कीस, kishanganj में इकतालीस, lakhisarai में चौदह, madhepura में अट्ठाईस, madhubani में सत्रह, munger में अस्सी, muzaffarpur में नब्बे, nalanda में तैंतीस, nawada में दस, Patna में एक सौ छब्बीस, purnea में अड़सठ, rohtas में ग्यारह, saharsa में उनतीस, samastipur में चौंतीस, saran में छब्बीस, सिवान में तेईस, supaul में सतहत्तर, vaishali में अट्ठाईस, West Champaran में उन्नीस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही नौ ऐसे मामले सामने आए हैं जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। वहीं Bihar में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर सत्ताईस सौ बहत्तर मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में एक लाख नौ हजार तीन सौ उन्नीस सैंपल की जांच की गई है। Bihar के पंडौल में मिले दो हज़ार वर्ष पुराने सभ्यता के अवशेष। madhubani जिले के पंडौल प्रखंड के ईशहपुर और संकोर्थू गांव में खुदाई के दौरान करीब 2000 साल पुरानी सभ्यता के अवशेष मिले हैं। यहां ऐसे ईंट और खपरेल के भग्नावशेष मिले हैं जो अपने नए इतिहास को समेटे हुए हैं। इतिहासकार की माने तो खुदाई में मिले ईंट गुप्तकालीन या फिर उससे कुछ पहले के हो सकते हैं। ईंट के साथ मिले खपरेल के टुकड़े 2000 साल पुराने युग से संबंध रखते हैं। जानकारों की माने तो इस प्रकार के ईंट और खपरेल का उपयोग शुंग कुषाण काल यानी कि कम से कम 2000 साल पहले किया जाता था। लड़कियों के लिए मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज में सीट हुई रिजर्व। Bihar की बेटियों को मुख्यमंत्री nitish Kumar ने बड़ा तोहफा दिया है, जिसके तहत सरकारी नौकरी में आरक्षण के तर्ज पर मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन में लड़कियों को तैंतीस प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की गई है। बुधवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई बैठक में उन्होंने ऐलान किया, जिसके तहत राज्य के मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज में लड़कियों के लिए इन सीटों का आरक्षण अब कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, मुख्यमंत्री nitish Kumar की बैठक में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अभियंत्रण विश्वविद्यालय और चिकित्सा विश्वविद्यालय स्थापित करने के संबंध में प्रस्तावित विधेयक का प्रस्तुतिकरण किया गया था।
Bihar के पावापुरी जल मंदिर में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। पावापुरी में स्थित जैन मंदिर राजगीर और बोधगया के पास से पावापुरी भारत के Bihar प्रांत के nalanda जिले में स्थित एक शहर है। यह जैन धर्म के मतवाल अम्बियों के लिए एक अत्यंत पवित्र शहर माना जाता है, क्योंकि माना जाता है कि भगवान महावीर को यही मोक्ष की प्राप्ति हुई थी। इसके साथ ही अगर आप भी पावापुरी जल मंदिर का भ्रमण करना चाहते हैं तो आप Covid-19 के बाद विमान से, ट्रेन से या फिर सड़क के द्वारा आसानी से वहां पहुंच सकते हैं। ट्रेन की बात करें तो राजगीर के पास एक रेलवे स्टेशन है, लेकिन निकटतम सुविधाजनक रेलवे स्टेशन Patna में है। इसके साथ ही Patna, राजगीर, गया की किसी भी शहर से टैक्सी या बस से पावापुरी घूमने भी जाया जा सकता है। वहीं दूसरे राज्यों के लोग विमान के माध्यम से भी इस जल मंदिर का भ्रमण करने आ सकते हैं। Bihar के विश्वविद्यालय में भी होगी अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति। Bihar के विश्वविद्यालयों में 10 जून तक अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति के लिए रिक्तियों की मांग की गई है। कुलाधिपति कार्यालय की तरफ से जारी किए गए कुलपतियों को निर्देश में जिन विश्वविद्यालयों में अतिथि शिक्षकों की ग्यारह महीने की सेवा पूरी हो चुकी है, वो नए नियम के तहत उनकी सेवा नवीनीकृत होगी और ऐसे शिक्षकों के कार्य निष्पादन का मूल्यांकन होगा, तब उसके आधार पर उनकी सेवा नवीनीकृत करने पर निर्णय लिया जाएगा। जानकारों की माने तो स्थायी शिक्षकों की कमी से जूझ रहे विश्वविद्यालयों में 11 महीने का कार्यकाल पूरा करने वाले अतिथि शिक्षकों की सेवा नवीनीकृत करने की प्रक्रिया इसी महीने शुरू होगी। विश्वविद्यालय के स्नातकोत्तर विभागों द्वारा रंगीभूत महाविद्यालय में उन विषयों में शिक्षकों के खाली पदों पर अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति होगी, जिसमें स्थायी बालिका गृह में रहने वाली लड़कियों को दी जाएगी सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग। बालिका गृह में रहने वाली लड़कियों को Bihar सरकार आत्मनिर्भर बनाने का कार्यक्रम चला रही है, जिसके तहत उन्हें धीरे धीरे स्वरोजगार से जोड़ने के लिए कई तरह का प्रशिक्षण देने का काम करती आ रही है। अब बालिकाओं को सेल्फ डिफेंस और ड्राइविंग का प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसको लेकर विभागीय स्तर पर तैयारी तेज कर दी गई है और Covid-19 के बाद इसकी शुरुआत करने की उम्मीद जताई जा रही है। समाज कल्याण विभाग की तरफ से इस बाबत आदेश जारी कर दिया गया है। विभाग की तरफ से आयोजित अंतर्राष्ट्रीय बालिका के अवसर पर पिछले साल बाहर रह रही लड़कियों ने विभागीय अधिकारियों के समक्ष कई बातों को रखा था। लड़कियों ने कहा था कि उन्हें सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग करने की इजाजत दी जाए। आपको बता दें, बालिका गृह में रह रही लड़कियों ने कई मांगे रखी थी, जिसके तहत बालिका गृह को प्लास्टिक मुक्त क्षेत्र घोषित करने का अनुरोध किया गया था। कौशल विकास एवं हुनर प्रशिक्षण पढ़ने का उचित अवसर प्रदान करने का प्रस्ताव दिया गया था। भागलपुर के जर्दालू आम का स्वाद चखेंगे राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। हर हाल हर साल की तरह इस साल भी भागलपुर के जर्दालू आम का स्वाद राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित तमाम विशिष्ट अतिथियों को चखाया जाएगा, जिसे तहत जल्द ही जर्दालू आम दिल्ली भेजे जाएंगे। इसकी तैयारी जिला प्रशासन ने शुरू कर दी है। जिला कृषि पदाधिकारी के नेतृत्व में वैज्ञानिकों और मैंगो मैन अशोक चौधरी के नेतृत्व में बगीचे का चयन कर लिया गया है। जानकारी के अनुसार इन आमों को सात दिनों के भीतर दिल्ली स्थित बिहार भवन में भेजा जाएगा। वहां से अलग अलग वीआईपी को पहुंचाया जाएगा। बिहार भवन तय करेगा किस किस वीआईपी को कितना पैकेट आम भेजना है। ताकि साथ ही भेजने वाले के तौर पर Bihar के मुख्यमंत्री का नाम लिखा होगा। इस बाबत जिला कृषि पदाधिकारी दिलीप कुमार ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि जर्दालू आम कमेटी के अध्यक्ष अशोक चौधरी के नेतृत्व में कृषि अधिकारी और वैज्ञानिक की टीम जिले के 10 से 12 आम बगीचों का भ्रमण कर वहां से आमों का निरीक्षण कर रही है। जर्दालू आम को राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री सहित विशिष्ट अतिथियों को जल्द ही भेजा जाएगा।
बांग्लादेश के लोग खा रहे हैं Bihar का अनाज। कोविड 19 के माहौल में यात्री ट्रेनों का परिचालन प्रभावित होने से आर्थिक नुकसान की भरपाई के लिए रेलवे माल ढुलाई को बढ़ावा दे रहा है। ये कारण है कि बांग्लादेश वासियों को Bihar का अनाज भेजा जा रहा है। आने वाले समय में दानापुर रेल मंडल के आरा जंक्शन से बांग्लादेश के दर्शना स्टेशन के लिए चौरासी वैगन अनाज भेज दिया गया है, जिसके तहत अब भोजपुर जिले का अनाज बांग्लादेश के लोगों की थाली में दिखेगा। मई महीने में बयालीस वैगन अनाज पहले ही भेजा जा चुका है, जबकि जून महीने में भेजे जाने वाला बयालीस वैगन अनाज बीते दिन भेजा गया है। बेगन sport India, Begani sport India private limited और कोलकाता की कंपनी बेगानी कंपनी को बांग्लादेश के दर्शन रेलवे स्टेशन पर इन्हें पहुंचाने का जिम्मा मिला है। इस कंपनी ने आरा रेलवे स्टेशन को दो महीने में करीब अस्सी लाख रुपए का राजस्व दिया है। Patna यूनिवर्सिटी ने रद्द किया नामांकन टेस्ट। Patna यूनिवर्सिटी में नामांकन टेस्ट को रद्द कर दिया गया है, जिसके तहत अब छात्रों का नामांकन Patna यूनिवर्सिटी में बारहवीं परीक्षा के नंबर पर लिया जाएगा, जिसके बाद पहले जब एंट्रेंस टेस्ट होते थे तब इंटर में सिर्फ पास होना अनिवार्य था। एंट्रेंस टेस्ट का परफॉर्मेंस मायने रखता था, लेकिन इस बार इंटर के मार्क्स मायने रखेंगे। जिनका अंक अधिक होगा उनका नामांकन विश्वविद्यालय में होगा। सारी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। सिर्फ बीएड, एलएलबी और बीबीएल में यह प्रक्रिया नहीं रहेगी। इसके साथ ही एकेडमिक काउंसिल की बैठक में एनसीसी की इलेक्टिव पेपर के रूप में चुने जाने को लेकर स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। इसके साथ ही MA in personnel management and industrial relation, rural studies, social work, संगीत, क्रिमिनोलॉजी में अब एमए शब्द को हटा दिया गया है। अब उसकी जगह मास्टर शब्द का प्रयोग होगा। इसके साथ ही बीए इन कंप्यूटर और बीएससी इन कंप्यूटर से बीए और बीएससी शब्द को हटा दिया गया है। दाखिल खारिज के मामले में सुस्त है Bihar के अधिकारी। Bihar में राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के सालाना परफॉर्मेंस रिपोर्ट में सौ अंकों का अंचल अधिकारियों के कामकाज का मूल्यांकन किया गया। म्यूटेशन के लिए सर्वाधिक पचास अंक तय किए गए थे। बाकी पचास अंकों का विवरण परिमार्जन, एलपीसी अभियान, बसेरा, लोक भूमि और जल निकायों का अतिक्रमण और मापी की उपलब्धियों के लिए किया गया है। समग्रता में टॉप टेन में अंचलों में पंडौल अव्वल है, उसे म्यूटेशन में उनचास दशमलव दो दो, दूसरे नंबर पर थावे को अड़तालीस दशमलव आठ एक और तीसरे नंबर पर आए इस्माइलपुर को उनचास दशमलव पाँच अंक मिले हैं। वहीं म्यूटेशन के मामले में इस्माइलपुर नंबर एक पर रहा। चुनारी, कुशेश्वर स्थान, ग्वालपारा, पीपरा, सिंहेश्वर, supaul, बनमनखी, madhepura, सदर बेरिया, ठाकुरगंज एवं चौसा में म्यूटेशन का काम मानक के अनुसार नहीं हो पाया है। उन्हें पचास में तीस से भी कम अंक मिले हैं। राज्य में अंचलों की संख्या की बात करें तो कुल मिलाकर पाँच सौ चौंतीस है। बाबा रामदेव पर Bihar में दर्ज हुआ परिवाद। एलोपैथी को लेकर विवादित बयान देने पर योग गुरु बाबा रामदेव की मुसीबत Bihar में बढ़ गई है, जिसके तहत अब muzaffarpur न्यायालय में बाबा रामदेव के खिलाफ परिवाद दायर कराया गया है। परिवाद पत्र में कहा गया कि बाबा रामदेव ने कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए चलाए जा रहे टीकाकरण अभियान का मजाक उड़ाया है। साथ ही लोगों में जिस तरह वैक्सीन को लेकर भ्रम की स्थिति है उसको बढ़ाने का काम किया गया है। इस मामले में बाबा रामदेव के खिलाफ कोर्ट में परिवाद दायर कराया गया। muzaffarpur जिले में मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी की अदालत में परिवाद पत्र दायर किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार योग गुरु बाबा रामदेव के खिलाफ अलग अलग धाराओं में परिवाद दायर किया गया है। उनके ऊपर महामारी अधिनियम और आपदा प्रबंधन अधिनियम दो हज़ार पाँच की धाराएं भी लगाई गई हैं।
अगले महीने 19 विधान पार्षदों की खत्म हो जाएगी सदस्यता। Bihar में परामर्शी समिति के सहारे पंचायत प्रतिनिधियों का पद तो बचाया गया, लेकिन Bihar विधान परिषद के 19 सदस्यों का मामला फंस गया है। आपको बता दें, इनका कार्यकाल जुलाई में समाप्त होने वाला है। Bihar विधान परिषद में स्थानीय निकाय कोटे से 24 विधान पार्षदों का निर्वाचन होता है, लेकिन फिलहाल इस कोटे के 19 विधान पार्षद ही हैं। इनका हर छह साल पर चुनाव होता है। ऐसे में 15 जुलाई से पहले उनका चुनाव होना था, लेकिन Bihar में पंचायत चुनाव टल जाने के कारण एमएलसी चुनाव में वोट देने वाले वोटर ही नहीं रहे। ऐसे में चुनाव होने की कोई संभावना अब नहीं बची है। कोरोना से रद्द हुई 24 पैसेंजर ट्रेन 5 जून से फिर चलेंगी। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, कोरोना के कारण रद्द हुई 24 पैसेंजर ट्रेनों को 5 जून से फिर से चलाने का फैसला लिया गया है, जिसके तहत ट्रेन संख्या 05591, 05592, 05579, 05580, 05230, 05229, 05238, 05237, 03224, 03223, 03641, 03642, 03647, 03648, 03356, 03355, 05519, 05520, 03368, 03367, 03315, 03316 के साथ साथ 05427 और 05248 ट्रेनों का परिचालन फिर से शुरू होने वाला है। इन पैसेंजर ट्रेनों के शुरू होने से यूपी के बलिया, गाजीपुर, चंदौली के यात्रियों को Bihar के विभिन्न जिलों में जाने में सुविधा होगी। इसके साथ ही Bihar के दरभंगा, saharsa, राजगीर, गया, vaishali, सोनपुर, katihar, samastipur आदि जिलों के यात्रियों को राहत मिलेगी। राज्यपाल की मंजूरी के बाद परामर्शी समिति बनाने का अध्यादेश जारी। पंचायत चुनाव रद्द होने के बाद परामर्शी समिति बनाने का सरकार ने आदेश जारी कर दिया है, जिसके बाद राज्यपाल फागू चौहान के आदेश के बाद परामर्शी समिति के लिए अध्यादेश जारी कर दिया गया है। आपको बता दें, 2016 में गठित त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाएं और ग्राम कचहरी 16 जून से स्वतः भंग हो जाएंगी, जिसके तहत 15 जून के बाद निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल समाप्त हो जाएगा। पंचायतों और कचहरियों का काम प्रभावित नहीं हो, इसके लिए वैकल्पिक व्यवस्था की गई और सरकार ने परामर्शी समिति बनाने का निर्णय लिया है। महीने तक बैरिया से खुलेगी सभी 38 जिलों के लिए बसों की आवाजाही। अगले महीने तक बैरिया से शुरू होगी सभी 38 जिलों के लिए बसों की आवाजाही। बैरिया में मौजूदा पाटलिपुत्र बस टर्मिनल का दौरा करने बीते दिन जिलाधिकारी चंद्रशेखर पांडे पहुंचे थे, जिसके तहत उन्होंने अपना आदेश जारी करते हुए कहा कि अब 15 जून से यहां से चार और जिलों के लिए गाड़ियां रवाना होंगी, जिसमें nalanda, nawada, shiekhpura और jamui का नाम शामिल है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Bihar में सभी अड़तीस जिलों में से दो जिलों के लिए ही बसें रवाना होती थी, लेकिन अब पंद्रह जून से चार और जिलों के लिए बस सेवा शुरू करने का फैसला किया गया है। पंचायती राज मंत्री ने खादी ग्रामोद्योग को भी तेजी से मास्क उपलब्ध करवाने की कही बात। पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने खादी ग्रामोद्योग से तेजी से मास्क उपलब्ध करवाने की बात कही है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि जिस तरह जीविका द्वारा लगभग पांच करोड़ मास्क उपलब्ध कराया गया है, उसी तरह खादी ग्रामोद्योग भी मास्क उपलब्ध करवाए। मौजूदा समय तक जीविका के बनिस्बत खादी ग्रामोद्योग बहुत ही कम उपलब्ध करा पाया है। Bihar में दो करोड़ तैंतीस लाख तैंतालीस हजार एक सौ पांच परिवार को मास्क देने का सरकार ने निर्णय लिया है, जिसमें से अब एक करोड़ दस लाख परिवार को मास्क उपलब्ध कराया जा चुका है। बाकियों को भी जल्द कराना है। ऐसे में उद्योग विभाग सहयोग करे।
देश भर में 22 करोड़ से ज्यादा लोगों का हुआ टीकाकरण। देश भर में कोविड 19 की दूसरी लहर के बीच टीकाकरण अभियान भी जोर शोर से चलाया जा रहा है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार अब तक कुल मिलाकर बाईस करोड़ आठ लाख बासठ हजार चार सौ उनचास कोरोना वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है। वहीं 10 राज्य ऐसे हैं जहां 18 से 44 साल के 10 लाख से अधिक लोगों को कोरोना वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि सैंतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में 18 से 44 साल के दो करोड़ पच्चीस लाख चालीस हजार आठ सौ तीन लोगों को पहली डोज और कुल मिलाकर उनसठ हजार बावन लोगों को दूसरी डोज दी जा चुकी है। वहीं Bihar, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल ऐसे राज्य हैं जहां अठारह से चौवालीस साल वर्ग के दस लाख से ज्यादा लोगों को पहली डोज दी जा चुकी है। भक्त चरण दास ने सूबे में वैक्सीन की भारी कमी होने की कही बात। Bihar कांग्रेस प्रभारी भक्त चरण दास ने हाल ही में Bihar में कोविड 19 टीकाकरण को लेकर सरकार पर निशाना साधा है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि कोविड 19 का सामना करने के लिए केंद्र सरकार के पास कोई ठोस नीति नहीं है। देश में डॉक्टर, नर्स, मेडिकल स्टाफ की भारी कमी है। जैसे तैसे कोविड 19 की जंग Bihar लड़ रहा है, यह देखकर बहुत दुख होता है। उन्होंने कहा कि Bihar के शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों में कोविड 19 वैक्सीन की भारी कमी है। केंद्र में एनडीए की सरकार और Bihar में भी एनडीए की सरकार होने के बावजूद इस संकट की घड़ी में Bihar को मदद नहीं मिल रही है। कोविड 19 से बचने के लिए वैक्सीन सबसे अहम हथियार है। उन्होंने कहा कि राज्य में बड़े स्तर पर वैक्सीनेशन अभियान चलाए जाने की जरूरत है। केंद्र सरकार को वर्तमान समय में यूनिवर्सल पॉलिसी लाने की जरूरत है। जीतन राम मांझी ने एनडीए से अलग नहीं होने की कही बात। Bihar में राजनीतिक सरगर्मी हमेशा गर्म ही नजर आती है। इसी क्रम में हाल ही में हम प्रमुख जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी के पार्टी से अलग होने की अटकलें लगाई जा रही थी, लेकिन अब खुद जीतन राम मांझी ने इन सभी अटकलों से दरकिनार कर दिया है, जिसके तहत उन्होंने हम पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में ऐलान किया कि हम एनडीए में हैं और एनडीए में रहेंगे। गरीबों के मुद्दे पर हम अनुरोध पूर्वक आवाज उठाते रहेंगे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, लगातार राजद की तरफ से जीतन राम मांझी को लेकर बयानबाजी की जा रही थी, जिसके बाद राजद ने पार्टी के अंदर जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी को तवज्जो नहीं देने की बात कही थी। राजद ने की मांझी और सहनी को एक बार फिर जगाने की कोशिश। Bihar में मुख्यमंत्री की कुर्सी में दो छोटे दल की भूमिका बहुत अहम मानी जाती है। यही कारण है कि समय समय पर राजद की तरफ से मांझी और सहनी को जगाने की कोशिश की जाती है। इसी क्रम में राजद की तरफ से राजद के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री nitish Kumar अगर Bihar के मुख्यमंत्री हैं तो वो सिर्फ मांझी और सहनी की वजह से। इसके बाद भी वो छोटे दल के नेताओं से कोई पूछ नहीं रहा है। इन दोनों नेताओं में से कोई राय नहीं ली जाती है। इन दोनों नेताओं को अगर देखें तो इनके ही बल पर Bihar में सरकार बनी है। राजद प्रवक्ता ने कहा कि तवज्जो नहीं मिलने से मांझी और सहनी कई बार नाराजगी भी दिखा चुके हैं। अब क्या फैसला लेंगे वो वही बताएंगे। लालू प्रसाद से मांझी जी का संबंध कुछ छुपा नहीं है। राजनीति में दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं। अब देखना होगा कि मांझी जी क्या निर्णय लेते हैं। राजनीतिक जानकारों की माने तो राजद की कोशिश है कि हम और वीआईपी को अपने पाले में किसी भी तरीके से ले आए। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। अठारह सौ सड़सठ में भारत के प्रसिद्ध शिक्षाविद, राजनेता, समाज सुधारक, न्यायविद और लेखक हरविलास शारदा का जन्म हुआ था। उन्नीस सौ एक में ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्रथम विजेता महाकवि जी शंकर कुरूप का जन्म हुआ था। उन्नीस सौ पंद्रह में ब्रिटिश सरकार ने रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि से आज ही के दिन नवाजा था। उन्नीस सौ चौबीस में तमिलनाडु को पांच बार मुख्यमंत्री रह चुके एम करुणानिधि का जन्म आज ही के दिन हुआ था। उन्नीस सौ में महात्मा गांधी की अध्यक्षता में इंदौर में हिंदी साहित्य सम्मेलन आयोजित हुई थी और उसी में पारित एक प्रस्ताव के आधार पर हिंदी राजभाषा मानी गई थी। उन्नीस सौ बहत्तर देश के पहले आधुनिक युद्धक पोत नीलगिरी को देश की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने जलावतरित किया था। दो हज़ार चौदह में पूर्व केंद्रीय मंत्री गोपीनाथ मुंडे का सड़क हादसे में निधन हो गया था। आईसीसी की बैठक में लिया गया बड़ा फैसला, क्रिकेट प्रेमियों के लिए अहम सूचना। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने पुरुष वर्ल्ड कप को लेकर हाल ही में बड़ा फैसला जारी किया है, जिसके तहत दुबई में हुई आईसीसी की बोर्ड मीटिंग में टूर्नामेंट में हिस्सा लेने वाली टीम की संख्या को लेकर आम सहमति बनी है, जिसके बाद वर्ल्ड कप में खेलने वाली दस टीमों की संख्या को बढ़ाकर चौदह करने का फैसला किया गया है। इसके साथ ही टी ट्वेंटी विश्व कप में भाग लेने वाली कुल टीमों की संख्या को बीस करने का फैसला लिया गया है। इसके साथ ही आईसीसी ने यह साफ कर दिया है कि दो हज़ार सत्ताईस और दो हज़ार इकतीस में खेले जाने वाला वनडे कप दो हज़ार तीन में खेले गए फॉर्मेट से ही होगा। इनमें सात सात टीमों को दो अलग अलग ग्रुप में रखा जाएगा। दोनों ग्रुप में पहले तीन स्थान पर रहने वाली टीम को सुपर सिक्स में जाने का मौका मिलेगा। अब ट्विटर वेरिफिकेशन के लिए कर सकते हैं आवेदन। ट्विटर ने हाल ही में पब्लिक वेरिफिकेशन की शुरुआत कर दी है। हालांकि कुछ दिनों तक आवेदन लेने के बाद कंपनी ने इस पर रोक लगा दी थी, लेकिन एक बार फिर से कंपनी ने इसकी शुरुआत कर दी है, यानी कि लोग अब फिर से ट्विटर वेरिफिकेशन के लिए आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। जानकारों की माने तो ट्विटर ने कहा है कि कंपनी को भारी मात्रा में वेरिफिकेशन के लिए आवेदन मिले हैं, इसीलिए कुछ दिनों के लिए आवेदन लेने बंद कर दिए जा रहे हैं और इसे दोबारा शुरू किया जाएगा। अब इसे फिर से शुरू कर दिया गया है। गौर करने की बात यह है कि कंपनी ने इक्कीस मई से ब्लू बैज के लिए वेरिफिकेशन एप्लीकेशन एक्सेप्ट शुरू किए थे। वहीं इससे पहले तीन साल तक कंपनी नई पॉलिसी पर काम करती रही थी। तीन साल से पब्लिक वेरिफिकेशन प्रोसेस रुका हुआ था। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव दो जून को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम अड़तालीस हजार दो सौ तीस रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम उनचास हजार दो सौ तीस रुपए था। इसके साथ ही चांदी की बात करें तो चांदी की कीमत इकहत्तर हजार नौ सौ रुपए थी। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत छियानवे दशमलव नौ पांच रुपए प्रति लीटर और डीजल नब्बे दशमलव आठ एक रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है अभय कुमार, बिन्नी कुमारी, प्रणव सिंह, कुमार विश्वास, विश्वनाथ शर्मा, अभय आनंद, आर्यन कोठियाल, अंशु कुमारी, प्रहलाद जोशी, शंकर मुखिया, रीना पासवान, धर्मेंद्र कोहली, सोनू कुमार, मोनू सिंह। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोविड नाइन्टीन के मामलों में आ रही गिरावट को देखते हुए अभी भी आप कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए जारी किए गए गाइडलाइन का पालन कर रहे हैं या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।